रोमियों के नाम पॉलुस प्रेवित की पत्री सात्वा अध्याए हे भाईयों क्या तुम नहीं जानते मैं विवस्था के जानने वालों से कहता हूँ कि जब तक मनुष जीवित रहता है तब तक उस पर विवस्था की प्रभुता रहती है क्योंकि विवाहिता स्त्री विवस्था के अनुसार अपने पती के जीते जी उससे बंधी है परंतु परंतु यदी पती मर जाए, तो वह उस विवस्था से छूट गई। यदी पती के जीते जी वह किसी दूसरे पुरुष की हो जाए, तो व्यभिचारणी कहलाएगी। जो मरे हुँ में से जी उठा, ताकि हम परमेश्वर के लिए फल लाएं। क्योंकि जब हम शारिरिक थे, तो पापों की अभिलाशाएं, जो विवस्था के द्वारा थी, मृत्यू का फल उत्पन करने के लिए हमारे अंगों में काम करती थी। परंतु जिसके बंधन में हम थ उसके लिए मर कर अब विवस्था से ऐसे छूड गए कि लेख की पुरानी रीती पर नहीं, बरन आत्मा की नई रीती पर सेवा करते हैं। तो हम क्या कहें? क्या विवस्था पाप है? कदापी नहीं। बरन बिना विवस्था के मैं पाप को नहीं पहचानता। विवस्था यदि न कहती कि लालच मत कर, तो मैं लालच को न जानता। परन्तु पाप ने अवसर पाकर आग्या के द्वारा मुझ में सब प्रकार का लालच उत्पन किया, क्योंकि बिना विवस्था पाप मुर्दा है। मैं तो विवस्था बिना पहले जीवित था, परन्तु जब आग्या आई, तो पाप जी गया, और मैं मर गया, और वही आग्या जो जीवन के लिए थी, मेरे लिए मृत्यू का कारण ठहरी, क्योंकि पाप ने अवसर पाकर आग्या के द्वारा मुझे बहकाया, और उसी के द्वारा मुझे मार भी डाला, इसलिए विवस्था पवित् मेरे लिए मृत्यू का उत्पन करने वाला हुआ कि उसका पाप होना प्रगठ हो और आग्या के द्वारा पाप बहुत ही पाप में ठहरे। जो मैं नहीं चाहता वही करता हूँ तो मैं मान लेता हूँ कि वेवस्था भली है। तो ऐसी दशा में उसका करने वाला मैं नहीं वरन पाप है जो मुझ में बसा हुआ है। परंतु जिस बुराई की इच्छा नहीं करता हूँ परंत यदि मैं वही करता हूँ जिस की इच्छा नहीं करता तो उसका करने वाला मैं नहीं रहा परंतु पाप जो मुझ में बसा हुआ है। सो मैं यह वेवस्था पाता हूँ कि जब भलाई करने की इच्छा करता हूँ तो बुराई मेरे पास आती है। क्योंकि मैं भीतरी मनुशत से तो परमेश्वर की वेवस्था से बहुत प्रसंद रहता हूँ परंत मुझे अपने अंगों में दूसरे प्रकार की वेवस्था दिकाई पड़ती है जो मेरी बुद्धी की वेवस्था से लड़ती है और मुझे पाप की वेवस्था की बंध निदान, मैं आप बुद्धी से तो परमेश्र की विवस्था का, परंतु शरीर से पाप की विवस्था का सेवन करता हूँ.